लोग एकदम हैरान थे कि आखिर बातियान ने ये कैसे कर दिखाया। पर इस चीज पे हान फेंग नाम के एक डिसाइपल को यकीन नहीं होता है और वो सीधा बातियान से चैलेंज कर देता है कि उसने यहाँ पर चीटिंग की है। इस वजह से बातियान उससे फाइट करने के लिए तैयार हो जाता है ताकि दिखा सके कि उसके पास पावर है और उसने कोई चीटिंग नहीं की। जिसके बाद यहाँ से ये एपिसोड शुरू होता है। तो इस एपिसोड की शुरुआत में बातियान और हान फेंग के बीच जबरदस्त फाइट शुरू हो जाती है। दोनों अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे के ऊपर अटैक करने की कोशिश कर रहे होते हैं और जो भी यहाँ पर बने रिंग के बाहर जाएगा वो हार जाएगा। तब वहाँ पर एक छोटी सी बी आ जाती है जो सीधा हान फेंग के आंख के पास ही काट लेती है, जिस वजह से उसका ध्यान भटक जाता है। और जैसे उसका ध्यान भटकता है हान फेंग वहाँ पर अपनी आइस पावर का इस्तेमाल कर लेता है, जिस वजह से हान फेंग के जितने भी अटैक थे वो सभी वहाँ पर जमने लगते हैं। और फिर अगले ही पल बायतियान अपने फायर एलिमेंट की पावर का इस्तेमाल करते हुए लगातार कई सारे अटैक हान फेंग के ऊपर करना शुरू कर देता है, जिस अटैक को तो हान फेंग देख भी नहीं पाता क्योंकि उसका ध्यान वैसे भी उस बी की वजह से भटक गया था और उसका फायदा उठाते हुए बायतियान लगातार उसके ऊपर अटैक की बारिश किए जा रहा होता है। हान फेंग जितनी भी कोशिश करता वो एक भी अटैक बातियान के ऊपर नहीं कर पाता है। जहाँ वो अटैक करने जाता वो बी वहाँ पर आ जाती है जो हान फेंग की जगह जगह काट कर उसका ध्यान भटका रही होती है और इसी चीज का फायदा उठाते हुए बातियान लगातार उसके ऊपर अटैक किए जा रहा होता है। उस बी के बारे में तो बातियान को भी नहीं पता था कि आखिर ये अचानक से कहाँ से आ गई जो मेरा इतना अच्छे से सपोर्ट कर रही है। जिसके बाद वो हान फेंग को मार मार के उसकी ऐसी हालत खराब कर देता है कि वो दोबारा फाइट करने के लायक भी नहीं था। इस चीज को देखकर वहाँ मौजूद सारे लोग हक्का बक्का रह गए थे कि बातियान ने तो बड़ी ही आसानी के साथ हान फेंग को हरा दिया, उसका तो कोई जवाब ही नहीं है। अचानक से न जाने उसे क्या हो गया है जिस वजह से वो इतना ज्यादा पावरफुल हो चुका है। जिसके बाद बातियान एक और घसीट के लात सीधा हान फेंग को ही मार देता है, जिस वजह से हान फेंग की जो बची कुची हालत थी वो भी खराब हो गई होती है। तब बातियान उसके पास आता है और उसके मुंह पर पैर रखते हुए कहता है, तुम्हें मारने वाला मैं हूँ, जब भी तुम्हें मन करे मुझसे बदला लेने का मेरे पास आ जाना, मैं हमेशा तुमसे फाइट करने के लिए तैयार होऊंगा। और यही सेम डायलॉग कुछ दिनों हान फेंग को बैटल एरिना के बाहर फेंक देता है, जिस वजह से हान फेंग ये राउंड हार चुका था। जिसके बाद बातियान सभी से कहता है, अगर किसी और को भी लगता है कि मैंने चीटिंग की है तो वो यहीं पे आके मुझसे फाइट कर सकता है, मैं उससे भी फाइट करने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर तो सारे लोग हक्का बक्का रह जाते हैं और किसी के अंदर भी बातियान से फाइट करने की हिम्मत नहीं बचती। अब बातियान के पास वो मास्टर आते हैं जो उसे वो पिल भी दे देते हैं जिसे पांच मेरिडियन अनलॉक करने वाले को दिया जाने वाला था। बातियान जैसे उस पिल को देखता है तो उसे ये पिल किसी काम की नहीं लग रही होती है, ये तो बिल्कुल लो लेवल की उसे दिखाई दे रही थी, क्योंकि एक बार उसके पास उसके एंसेस्टर की जो पावर आ चुकी है उस वजह से वो हर चीज की पावर को पहचान सकता है कि किसके अंदर कितनी पावर है और किसके अंदर कितनी पावर नहीं है। उसी वजह से उसे पता चला कि ये पिल तो एकदम लो लेवल की है, ये तो एकदम घटिया सी है। लेकिन तब भी अपने मास्टर का दिल रखने के लिए वो उसे अपने पास रख लेता है, जिसके बाद वो वहां से अपने घर की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। और जैसे वो थोड़ी दूर आता है उसे ऐसा लगता है कि आसपास भी कोई है। तभी उसकी बॉडी के अंदर से एक छोटा सा क्रिएचर बाहर निकल कर आता है जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा दिख रहा था। बातियान उसे देखकर हैरान रह जाता है कि अरे आखिर ये कौन सी चीज़ है? तब वो छोटा क्रिएचर बातियान को अपना मास्टर मास्टर कहना शुरू कर देता है। साथ ही उसका नाम लिंगर भी था। वो बातियान को बताता है, मैं वही पिल हूँ जिसे अल्केमी गॉड यानी कि तुम्हारे एंसेस्टर रिफाइन करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसे रिफाइन करने के बाद ही उनकी जान चली गई। उस पिल के अंदर इतनी पावर है कि वो खुद को किसी भी चीज़ में ट्रांसफॉर्म कर लेता है, इसलिए मैंने अपने आप को इस क्रिएचर के रूप में ट्रांसफॉर्म कर लिया। ये सुनकर बातियान तो एकदम हैरान था कि आखिर ये कितनी अजीब पिल है। साथ ही उसे ये भी समझ में आ जाता है कि उसके एंसेस्टर ने निर्वाणा पिल को रिफाइन कर लिया था, तभी तो ये पिल यहाँ पर वापस आ पाई है। लिंगर बातियान से कहता है, मैं एक फीमेल मॉन्स्टर हूँ और मैं काफ़ी टाइम से अपने मास्टर की हार्ट के अंदर रह रही थी और जब उनकी पावर तुम्हारे अंदर गई तो उस वजह से मैं भी वापस से ज़िंदा हो चुकी हूँ। मेरे मास्टर तो नहीं रहे, लेकिन उनकी पावर तुम्हारे अंदर होने की वजह से आज से तुम मेरे मास्टर हो, जो तुम कहोगे मैं वो ही करूँगी। मेरे अंदर इतनी पावर है कि मैं किसी का भी रूप धारण कर सकती हूँ, चाहे कितना भी खतरनाक कोई मॉन्स्टर या फिर बीस्ट क्यों ना आ जाए, मैं उसकी भी पावर को अपने अंदर ट्रांसफ़र करते हुए खुद को उसके जैसा बना सकती हूँ। ये सुनकर तो बातियान खुश हो जाता है कि लिंगर तो मेरे आगे बहुत काम आ सकती है, अगर ये मेरे साथ रहे तो मुझे किसी से भी डरने की टाइम से सोई हुई थी, इसलिए मेरी पावर अभी उतनी ज़्यादा जागी नहीं है। सबसे पहले मुझे अपनी पावर को बढ़ाना होगा, उसके बाद ही मैं खुद को किसी भी चीज़ में ट्रांसफॉर्म कर सकती हूँ। और मुझे अपनी पावर बढ़ाने के लिए कई सारे स्पिरिट स्टोन और कुछ एलेक्सर भी लगते हैं, उनकी मदद से मैं जल्द से जल्द बड़ी हो सकती हूँ। उसके बाद मैं तुम्हें अपनी पावर भी असली दिखाऊँगी कि मैं क्या कर सकती हूँ। तब बातियान उसे वही पिल देता है जो अभी उसके मास्टर ने उसे दी थी, लेकिन उस पिल को देखकर लिंगर कहती है, ये तो किसी काम की नहीं है, इसके अंदर तो कोई पावर नहीं है, लेकिन रुको मैं इसके अभी पावर बढ़ा देती हूँ। जिसके बाद वो खुद से उस पिल की पावर बढ़ा देती है और उसे खुद में एब्जॉर्ब कर लेती है, जिस वजह से उसे काफ़ी टाइम से जो भूख लगी थी वो थोड़ी सी मिट जाती है। तभी वहाँ पर कोई आने लगता है, इसलिए लिंगर दोबारा से बातियान की बॉडी के अंदर चली जाती है। तब वहाँ पर वही लड़की आती है जिसका बातियान फियोन से है और उसका नाम रांजी होता है। बातियान उसे देखकर कहता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? क्या तुम हमारे रिश्ते को यहाँ पर खत्म करने के लिए आई हो? अगर ऐसा है तो मैं भी इसके लिए तैयार हूँ, क्योंकि तुम ही तो कहती थी कि हमारी जो एंगेजमेंट हुई है हमें उसे खत्म कर देना चाहिए। ये सुनकर तो रांजी भी हैरान थी कि कुछ दिनों पहले तो बातियान ऐसा नहीं था, अचानक से इसे क्या हो गया? ये तो जब भी मैं इसके सामने आती थी मुझे देखकर ही शर्मा जाता था, पर अचानक से इसे ऐसा कुछ हो गया है जो ये मेरे सामने शर्माने की बजाय डायरेक्ट मुझे मुँह पर जवाब दे रहा है। लेकिन वो अभी इस बात पर उतना ध्यान नहीं देती। पर हमें पता है कि बातियान इतना अचानक से बदल इसलिए गया क्योंकि उसके पास उसके एंसेस्टर की सारी मेमोरी और पावर आ चुकी है। इस वजह से अब वो वाला बातियान नहीं रहा जो कमज़ोर हुआ करता था और लोगों से बुली किया करते थे। तब रांसी बातियान से कहती है, मैं यहाँ पर तुमसे एक डील करने के लिए आई हूँ, मैं हमारी एंगेजमेंट तोड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर आते रहूँगी और तुम्हें मुझे कल्टीवेशन बढ़ाने में मदद करनी है ताकि मैं भी तुम्हारी जितनी पावरफुल बन सकूँ। ये सुनकर बातियान हैरान रह जाता है कि आखिर इसे क्यों कल्टीवेशन की ज़रूरत पड़ गई, लेकिन तब भी वो उसकी इस बात पर राज़ी हो जाता है, लेकिन इस शर्त पे कि रांजी को उसे कई सारे ट्रेनिंग रिसोर्सेज देने होंगे और दस स्पिरिट स्टोन देना होगा, जिस पर रांजी।
इस काम के लिए मान जाती है, जिसके बाद बातियान ये सोचने लगता है कि मुझे अभी काफ़ी सारे रिसोर्सेज और स्पिरिट स्टोन की ज़रूरत है, ताकि मैं खुद की और लिंगर की कल्टीवेशन बढ़ा सकूँ। इसलिए मुझे कैसे भी करके रांजी से ये डील माननी होगी। इसीलिए तो मैं इससे ये डील माना हूँ, ताकि ये हमें कुछ कल्टीवेशन रिसोर्सेस ला के दे सके। तब रांजी बातियान को तीन स्पिरिट स्टोन देती है, क्योंकि अभी उसके पास इतने ही थे। वो उससे कहती है, अभी तुम इतने रख लो, मैं बाद में और लाकर दे दूँगी, जिस पर बातियान मान जाता है। अब बातियान अपने घर पर आता है, जहाँ वो सभी को ये बताता है कि इस बार का जो टेस्ट था, उसे मैंने सबसे अच्छी तरीके से पूरा किया और मैंने अपने आइस ऑफ़ फायर के दोनों मेरिडियंस अनलॉक करके दिखा दिए। ये सुनकर उसकी बड़ी बहन और उसके फादर एकदम ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि बातियान ने तो सच में कमाल ही कर दिया। जिसके बाद बातियान उनसे कहता है, आपने कहा था कि अगर मैं ये टेस्ट पूरा कर लूँ तो आप मुझे मेरी माँ के बारे में बताएँगे। जिसपर उसके फादर कहते हैं, अगर तुम जानना ही चाहते हो तो ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ। कुछ सालों पहले मेडिसिन वैली के लोग यहाँ पर आए थे, जिन्होंने तुम्हारी माँ को ज़बरदस्ती उठाकर लेकर चले गए। उन्होंने तो तुम्हारे ग्रैंडफादर की फायर फ्लेम भी छीन ली। मैंने और तुम्हारी बहन ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन हम दोनों काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो चुके थे और तुम्हारी माँ को नहीं बचा पाए। तभी से हमारी फैमिली हमेशा से गिरते हुए आई है। उसके बाद से हमारी फैमिली की कोई इज़्ज़त नहीं करता, क्योंकि हमारी फैमिली के अंदर कोई ऐसा पावरफुल है ही नहीं जो हमारी फैमिली की इज़्ज़त दोबारा बढ़ा सके। ये सुनकर बाजान उनसे कहता है, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। देख लेना, मैं पावरफुल बनकर दिखाऊँगा, अपनी माँ को भी बचाऊँगा और मेडिसिन वैली वालों से अपना बदला भी लेकर रहूँगा। जिस पर उसके फादर कहते हैं, इतना गुस्सा होने की अभी ज़रूरत नहीं है। तुम नहीं जानते कि मेडिसिन वैली वाले लोग कितने ज़्यादा पावरफुल हैं। तुम्हें सबसे पहले अपना कल्टीवेशन करके खुद को पावरफुल बनाना पड़ेगा। उसके बाद ही तुम उनसे फाइट कर सकते हो, जिस पर बातियान मान जाता है और फिर वो रात को दोबारा से अपना कल्टीवेशन करना शुरू कर देता है, जहाँ वो खुद से कहता है, मेरे पास मेरे एंसेस्टर की पावर आ चुकी है, लेकिन तब भी मेरी बॉडी सिर्फ़ वॉरियर लेवल पर ही है। उसके बाद मुझे martial art master, great martial art master, martial king, martial emperor, martial lord, martial saint और आखिरी में जाकर गॉड लेवल को अचीव करना होगा, जिस लेवल को मेरे एंसेस्टर ने पहले से ही अचीव कर लिया था। एक बार मैं उसे अचीव कर लूँ तो उसके बाद मैं अपनी माँ को भी बचा सकता हूँ और सारे लोगों से अपना बदला ले सकता हूँ। जिसके बाद वो रांजी के द्वारा दिए हुए तीन स्टोन को वहाँ पर लिंगर के ज़रिए रिफाइन करना शुरू कर देता है, ताकि लिंगर उसकी पावर बढ़ा दे और उसका इस्तेमाल करके बातियान खुद की भी पावर बढ़ा सकता है। और फिर ये सीन दिखाते ही ये एपिसोड यहीं।